तो हेलो एवरीवन, मैं हूं विक्रम और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं first source solution share के बारे में। अब इस स्टॉक में हमारे लिए आगे के लिए क्या टारगेट्स होने वाले हैं वो डिस्कस कर लेते हैं। आज के दिन अगर देखा जाए तो स्टॉक में 2.6% का यहाँ पे हमें इसमें अप मूव देखने को मिला है और स्टॉक का जो क्लोजिंग प्राइस रहा है वो रहा है थ्री फोर्टी टू रुपीज़ का। तो यहाँ पे अब स्टॉक ने अपने थ्री थर्टी थ्री रुपीज़ के रेजिस्टेंस प्राइस का ब्रेकआउट दे दिया है। तो अब ब्रेकआउट के बाद जो हमारा नेक्स्ट टारगेट होने वाला है वो होने वाला है हमारा थ्री एट्टी रुपीज़ का। बट इस ब्रेकआउट पे आपको वेट करना पड़ेगा एक रीटेस्ट का। एक रीटेस्ट यहाँ पे मिलना बहुत ज़रूरी है। थ्री थर्टी थ्री रुपीज़ के अराउंड तक ये एक बारी दोबारा यहाँ पे फॉल करके आए और इसी एरिया के अराउंड से सपोर्ट लेके जब ऊपर जाने लगेगा तो ये हमारे लिए ज़्यादा कन्विंसिंग सेटअप रहेगा, क्योंकि हो सकता है जब पहले यहाँ पे इसने ब्रेकआउट दिया था और यहाँ पे रीटेस्टिंग के टाइम पे सीधा एक बड़ी कैंडल अंदर आ गई थी, वैसे ही हमें यहाँ पे होता हुआ देखने को मिल सकता है। इसके थोड़े बहुत मेरे को चांसेस लग रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पे एक रीटेस्ट का वेट करना, एक पुल बैक यहाँ पे आए, नीचे ग्रीन कैंडल्स बननी शुरू हो और फिर ऊपर जाने लगे, तो यहाँ पे फिर हमारे लिए बाइंग बनेगी। और फिर उसके बाद जो हमारा नियरेस्ट टारगेट देखने को मिलेगा वो होगा थ्री एट्टी रुपीज़ का। तो ये लेवल्स अभी फिलहाल के लिए निकल के आ रहे हैं first source solution share के। और डाउन साइड के लिए इसमें आपको अब तभी देखने को मिलेगा जब ये थ्री थर्टी थ्री रुपीज़ के नीचे निकलेगा, नीचे निकल के क्लोजिंग दे देगा, उसके बाद हमारे लिए यहाँ पे डाउन साइड का मूव आ सकता है। सो यही लेवल थे first source solution share के। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।